दोस्तो अगर आप भी मुर्गे के पंजे खाते हैं, तो ये खबर आपको चौका देगी, लग सकता है आपको जोर का जटका, ऐसा भयानक सत जानकर शायद आप विहोश हो जाएं। दोस्तो सुनने में आता है कि लोग मुर्गे का मीट खाते हैं, बकरे का मीट खाते हैं, मचली का मीट खाते हैं बगैरा बगैरा। लेकिन क्या आपको पता है तई लोग ऐसी होते हैं जो मुर्गे के पंजे भी खाते हैं आपको बता दे मिली जानकारी के अनुसार जहां मीट को 80% लोग खाते हैं बही मुर्गे के पंजे की बात की जाये तो इसमें लोगों की तादात खाने के मामले में 15% की बड़ोतरी देखी गई है और ऐसे में खाने बालों की तादात और बढ़ती जा रही है आपको बता दे, मुर्गे के पंजे खाने के मामले में भारत और चीन सबसे आगे देखे गए है लेकिन क्या आपको पता है, मुर्गे के पंजे खाने बालों के लिए ये खबर जटका जरूर दे सकती है तो चली जानते है दोस्तों भले ही मुर्गे के पंजे बड़े ही सस्ते मिल जाते हैं लेकिन आप एक बात सुनकर चौक जाएंगे इस पर हुए रिशर्च की बात की जाये तो मुर्गे के पंजे में सबसे अधिक मातरा में भरपूर तरीके से केल्शियम भरभर कर पाया गया है और इसी बज़े से लोग पंजे खाते हैं मिली जानकारी के अनुसार मनुश्य से लेकर जानवर तक सबी के पैरों में केल्शियम भरपूर मातरा में पाया जाता है और इसी बज़े से भी लोग मुर्गे के पंजे खाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं जो लोग जादा तर मुर्गे के पंजे खाते हैं तो उनकी सेहत कभी खराब नहीं होती बलकि उनकी हड़ियां मजबूत होना और चहरे पर जूरियां आना सब बंध हो जाती है मुर्गे के पंजे खाने से शरीर में अधिक मातरा में गर्मी बनी रहती है अगर आप सर्दियों के मौसम में इसको खाते हैं तो आप बड़ी से बड़ी ठंड़ी से बच सकते हैं बहीं अगर आपके पैरों में दर्द होना, घुटना कमजोर होना, एडियों में सूजन आना, हातों में दर्द होना आदी अगर आप इन सभी समस्याओं से परिशान हैं तो आप पंजे खाने में बिलकुल भी देर ना करें पंजो में इसकदर कैल्शयम पाये जाता है, जिसका आपको अंदाजा भी नहीं एक्सपर्ट की माने तो, जब तक आपके शरीर में कैल्शयम की कमी है, तब तक आप काम्याभी नहीं उठा सकते क्योंकि काम्यावी मेहनत से ही आती है जो कि कैल्शियम के द्वारा इसलिए मुर्गे के पंजे खाएं और अपनी सिहत को तंदुरुस्त बनाएं तो दोस्तो धन्यबाद